जे नमस्कार एक बार फिर से भारती मेला सौक्ति फाउंडेशन की मेरी आज इवी का मेरी पहचान इस पहल के साथ आज हम लोग ग्राम खरेंगा ब्लॉक धमतरी जिला धमतरी चतिस गड़ भारत के वो दुरस्त और पिछड़ा राज्य जो चतिस गड़ कहा जाता है लेकिन आप लोगों को बताना चाहूंगा कि आज जिस जगह में मैं खड़ा हूँ वो ग्राब खरेंगा है जहां पर एक एकिस वर्षी है बालक के थुरू आज प्यमेजीपी का लोन का फायदा उठाते हुए तीन मशीन तीन दोना पुत्तल मशीन के साथ उद्योख केंदर का इस रिभा है इस उद्ध्योख केंदर से आपको क्या फायाद होने वाले हैं आपके गाऊं में आपके दोस्तों के बीच में युवां के बीच में आप mıसीज देना चाहत है जी मेरा नाम नरेषुक मैं ग्राम करेंगा जिला धमतरी श्तीन कल के निवास्थी हूं मैं एक चोटे से ग्राम खरेंगा में रहता हूं यहां किसी प्रकार का उद्धोक नहीं है और हमको एक आउसर मिला मेरी अजी का मेरी पहचान भारती में ले सकती फाउंडेशन के माध्यम से जहां मैं स्वेम अपना रोजगार चला पाऊंगा और स्वेम दोना पतल उद्धो लग रहा है इनका में जोंक बुना चाहिए कि बनाएंगे हम है ना दुना वो बाइबेक सिस्टम है जो भारती में ले सकती फाउंडेशन हमको प्रॉइड करवा रहा है खुद कच्चा माल दे रहा है साथी साथ हमको बना बुनाय माल को मार्केटिंग कुद करे वो ले जा कर रहा हूं कि मैं अपने गाहं में महिलाओं को दिदियों को रुजगार से जोड़ूंगा साथ थे साथ उनको उध्वक लगाने के लिए प्रेदिधि भी करूंगा बहुत-बाड़े सर् इस कारेक्रम से और इस उध्वक केंड्र से इस उध्वक केंड्र से आप कितना क्योंकि मेरे खुद कर रोजगार लग रहा है और सबसे अच्छा खास यह है कि आप बनाते हैं बेचने का जंजट नहीं है अभी तक कि जो मुसीबत आते हैं दिक्कते आते हैं उनसे हम लड़ पा रहे हैं इस उद्धो के माध्यम से हम बनाएंगे मैनुफेक्ट्रिंग करें हैं आप हैं नरेंद्र साहुजी नरेंद्र कुमार युवा सांथी जिसके माध्यम से आज एक छोटा सा उद्ध्योक केंद्र नहीं यह बहुत बड़ा उद्ध्योक केंद्र है कहते हैं दोस्तों कि जिसकी सोच बड़ी होती है उसके लिए दुनिया भी छोटा लगता है य हिंजे भारत अब दिखाई